बात करें याँसे अगर अब खादय तेखने। आला कि सर्सों की कीमतों में पहले के मुकाबले कुछ वायदा बजार में कुछ हलकी सी खरीदारी निकली है निचले सतरु से, लेकिन पहले वाले लेवल देखने को नहीं मिलना है जो हमने 87, 86, 88 आते वे देखे था, वो सर्सों की कीमतों में, कीमते हैं हम दिने ही देखने हैं कई जवा उपर फसल थोड़ी लेट आने आ सकती है मंडियों के अंदर दूसरा अभी जो सरसों की बुवाई चल रही है उससे जो उत्पादन होगा वो दोगुना होने का अनुमा लगाया जा रहा है क्योंकि इस बार सरसों किसानों को काफी अच्छी कीमते मिली हैं जिसकी व गुना बता रहे हैं कि इस साल जितना हुआ है अगली फसल में उससे ज़्यादा देखने को मिलेगा अगर ऐसा होता है तो सरसों की कीमतों में नर्मी देखने को मिल सकती है क्योंकि आवके ज़्यादा बढ़ जाएंगी तो जो सप्लाई है मार्किट के अंदर मंडियों के बरपूर रहेगी अगर किसान कंटिनूसरी लाते रहते हैं रोक रोक कर नहीं लाते हैं तो लेकिन जब तक नई फसल की आवक होती है तब तक किसान के पास अच्छा कासक समय है सरसों से अच्छा मुनाफ़ा कमाने का किसान चाहें तो नहीं सरसों की आवक होने पर भी अपनी सरसों बेच सकते हैं या फिर जैसा भी कर रहे हैं रोग रोग कर बेच रहे हैं किसान वैसे भी अपनी सरसों अभी बेच सकते हैं नहीं फसल की आवक होने पर क्या होगा कि जब नहीं फसल आएगी सर्सो की उसमें नमी की मातर अजाद होगी जिसकी वज़ा से जो परानी सर्सो है उसकी जो कीमते हैं वो पहले से ही बढ़ जाएंगी अबी हम देख रहे हैं कि कुछ-कुछ जगा उपर सर्सो अभी भी 9200 के उपर विक्तिवी नजर आ रही है तो सर्सो की कीमते इस बार भी काफी अच्छी खासी अभी भी हाल फिलाल में देखने को मिल रही है